नमस्कार, मैं हूं रमेश Naskar, Naskar Financial Services में आपका स्वागत है। आज मैं जिस टॉपिक के बारे में डिस्कस करेंगे वो है CIBIL score आप 550 से लेके 750 तक कैसे लेके जाओगे, साथ में TransUnion CIBIL score calculation कैसे करते हैं वो भी मैं बताएंगे। Naskar financial services CIBIL report correction करते हैं, CIBIL score improvement करने का काम भी करते हैं। हमारे पास जितना सारा कस्टमर आता है उसके अंदर में कोई कोई कस्टमर ये बोलते हैं मेरा CIBIL score बहुत ख़राब हो गया है, 680 तक चला गया है, मेरे को 750 तक कर दो ताकि मेरे को बैंक से लोन मिल जाए। कोई कोई कस्टमर ये भी बोलते हैं मेरा 650 से नीचे चला गया स्कोर, मेरे को कम से कम 720 या तो 730 कर दो ताकि मेरे को लोन मिल जाए। और जिसका स्कोर 550 तक चला गया है उसको स्कोर बढ़ा के ये बोलते हैं मेरे को कम से कम 700 तो कर दो ताकि मेरे को लोन मिल जाए। मगर CIBIL score हम इरेज करके बढ़ा नहीं सकते हैं, ना कि ये खींच के बढ़ा सकते हैं, ना कि धक्का मार के बढ़ा सकते हैं। CIBIL score जो कैलकुलेशन होता है Transunion CIBIL का एक एल्गोरिदम है जिसके बेसिस पे ये स्कोरिंग होता है। मगर Transunion CIBIL उनका जो एल्गोरिदम है वो पब्लिकली डिस्क्लोज नहीं करते हैं जहाँ तक मेरे को पता है। मगर थोड़ा बहुत इन्फॉर्मेशन वो लोग देखे रखा है किस बेसिस पे स्कोर करते हैं। सबसे ज़्यादा वेटेज देता है Repayment History के ऊपर। लोन Repayment History के ऊपर कम से कम 30% से लेकर 35% तक वेटेज दे देता है। उसके बाद आता है Credit Exposure, उसके बाद credit mix and duration of loan, और अदर फैक्टर भी कुछ काम करते हैं जो CIBIL score calculate करने में। किस कारण से कितना स्कोर बढ़ेगा और कितना स्कोर कम होगा ये बताना मुश्किल है। मगर मेरा जो पर्सनल एक्सपीरियंस है वो मैं आपको शेयर कर सकता हूँ जिसमें आपको थोड़ा बहुत आइडिया हो जाएगा। मैंने फर्स्ट टाइम जब लोन लिए थे वो लोन बहुत छोटा लोन था, उनका पेमेंट मैं 3 इंस्टॉलमेंट दे दिया। उसके बाद वो 3 इंस्टॉलमेंट जब CIBIL में रिफ्लेक्शन हुआ है उस टाइम पे पहला स्कोर 729 आया है। उसके बाद और भी पेमेंट करते रहा हूँ, 7-8 महीने बाद जब मैं देखा हूँ उसमें स्कोर करीब 750 के आसपास चला गया है। मैं और भी कस्टमर को ये देखा हूँ कि एक ही लोन लेके उसका स्कोर बहुत अच्छा हुआ है। एक पर्सनल लोन लेके जिन्होंने ठीक तरह से पेमेंट कर रहा है उसका स्कोर 780 तक भी चला गया है। आप ये सोचोगे मैंने इतना सारा लोन लिया हूँ, इतना दिन से लोन लिया हूँ, थोड़ा बहुत मेरा डिले पेमेंट हुआ है, लोन रिपेमेंट में थोड़ा इधर उधर हुआ है, मेरा स्कोर इतना गिर गया है। हाँ, आपने ज़्यादा लोन लिया है, क्रेडिट कार्ड लिया है, कार लोन लिया है, हाउस बिल्डिंग लोन लिया है, मगर पेमेंट आपका ठीक तरह से नहीं हो रहा है, तो इस कारण से आपका स्कोर बहुत ख़राब हो सकता है। आपका CIBIL score 550 से नीचे चला गया है, इसका मतलब आपका रीपेमेंट बहुत ही ख़राब है। वहाँ पे हो सकता है कि डिले पेमेंट बहुत ज़्यादा हुआ है, राइट ऑफ लोन भी शायद वहाँ पे दिखने के लिए मिलेगा और सेटलमेंट भी आपने किया है होगा, इस कारण से आपका स्कोर 550 तक चला गया है। तो क्या एग्जैक्ट रीज़न है, आप CIBIL रिपोर्ट निकालने के बाद आप वहाँ पे देख सकते हो। कैसे आप CIBIL रिपोर्ट रीड करोगे, कहाँ कहाँ पे प्रॉब्लम है ये आप देखोगे। इसके लिए मेरा एक डिटेल वीडियो है how to correct CIBIL report, वो वीडियो आप चेक कर सकते हो, देख सकते हो। उसमें आपको आइडिया होगा किन किन कारण से आपका स्कोर ख़राब हुआ है, कहाँ कहाँ पे प्रॉब्लम है। उस वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे देंगे। यहाँ पे मैं कुछ पॉइंट्स आपको बता रहा हूँ। आप एक महीने के लिए डिले पेमेंट करोगे तो उसमें स्कोर आपको ख़राब होगा। 2 महीने के लिए आप डिले करोगे तो स्कोर और भी ख़राब होगा। 2 महीने से ज़्यादा आप डिले करोगे तो आपका स्कोर और भी ख़राब होते जाएगा। ज़्यादा आप डिले करोगे और एक टाइम के बाद आपका लोन जब राइट ऑफ हो जाएगा उस टाइम पे स्कोर आपका बहुत ख़राब होगा। आपने पूरा कॉम्प्रोमाइज़ करके पेमेंट भी कर दोगे, सेटलमेंट करोगे, तब आपका लोन क्लोज होगा, स्कोर थोड़ा बहुत इंप्रूवमेंट होगा, मगर सेटलमेंट रहेगा तो आपका स्कोर परमानेंटली डैमेज होगा। यहाँ पे मैं दो कस्टमर के एग्जाम्पल देंगे, उनका रिपोर्ट में प्रॉब्लम था, रेक्टिफिकेशन किया है, किस हिसाब से उनका स्कोर बढ़ा है। एक कस्टमर आया था जिन्होंने इंडसइंड बैंक से कमर्शियल व्हीकल लोन लिए थे। उनका रिपेमेंट में थोड़ा बहुत डिले हो रहा था, दो महीने के लिए डिले हो रहा था, जिसके कारण से उनका ओवरड्यू था। कस्टमर का ये भी पता नहीं था कि उनका ओवरड्यू है। तो जैसे ही मैं रिपोर्ट देखा हूँ उनको बताया कि आप ओवरड्यू पूरा क्लियर कर दीजिए इमीडिएटली। उन्होंने ओवरड्यू इमीडिएटली क्लियर भी कर दिया है। जो रिकॉर्ड था ओवरड्यू वहाँ पे हट गया। साथ में हम लोग वहाँ पे प्रॉक्सी किए थे, जो डिले पेमेंट हुआ था उसमें स्टैंडर्ड कर दिया था, बैंक भी चेंज करके स्टैंडर्ड कर दिया। नॉर्मली ऐसा होता नहीं है, मगर उनका केस में ऐसा हुआ था। तो उनका स्कोर 680 से भी नीचे था, स्कोर बढ़ के 750 के ऊपर चला गया इंस्टेंटली। हमारे पास और एक लेडी कस्टमर आया था, उनका स्कोर 650 के आसपास था। उन्होंने मेरे को ये बताया कि कम से कम 700 तक कर दो, मेरे को बैंक से लोन मिल जाएगा, ब्रांच मैनेजर के साथ मैंने बात किया है। उनका CIBIL रिपोर्ट में एक SBI credit card था जो राइट ऑफ हो गया था और एक HDFC bank का ऑटो लोन था, वहाँ पे डिले पेमेंट हो रहा है। तो रिपोर्ट जब मैं निकलने के बाद उनको पूछा है तो उन्होंने ये बताया कि मैंने क्रेडिट कार्ड का पेमेंट पूरा कर दिया हूँ और HDFC bank में उनका ओवरड्यू चल रहा था। तो मैं उनको सजेस्ट किया कि ओवरड्यू जो HDFC bank का है वो पूरा आप क्लियर कर दीजिए इमीडिएटली। HDFC bank का जो क्रेडिट कार्ड में प्रॉब्लम था, राइट ऑफ था, वो हम लोग डिस्प्यूट करके रिमूव कर दिया था। HDFC bank का भी जो ओवरड्यू था वो क्लियर हो गया। उनका इंस्टेंटली जो स्कोर बढ़ा था 650 से लेके 675, ज़्यादा से ज़्यादा 25 पॉइंट उनको इंक्रीज़ हुआ है।
तो उन्होंने बोला कि मेरे को तो 700 चाहिए, मेरे को तो इसमें लोन नहीं मिलेगा। यहाँ पे प्रॉब्लम क्या हुआ, उनका स्कोर क्यों ज़्यादा नहीं बढ़ा, SBI का जो क्रेडिट कार्ड है उसका भी पेमेंट उन्होंने ठीक तरह से किया नहीं, और HDFC bank का जो ऑटो लोन है 2 साल से चल रहा है उसका भी पेमेंट उन्होंने कभी 30 डेज़, कभी 60 डेज़, कभी 90 डेज़ डिले करते रहा। तो डिले पेमेंट भी बैंक के तरफ से हटाया नहीं है, नॉर्मली नहीं भी हटाते हैं बैंक, तो उस कारण से उनका 25 पॉइंट इंक्रीज हुआ इंस्टेंटली। तो आपका केस ऐसा होगा कि आपका स्कोर 550 हो गया है और वो बहुत ही ख़राब सिचुएशन में है, आपका वहाँ पे राइट ऑफ रहेगा तो आपको एंटायर पेमेंट करना होगा, सेटलमेंट रहेगा, बैंक ये भी बोल सकते हैं कि आप पेमेंट कर दो, सेटलमेंट कर दो, आपका जो प्रॉब्लम है ये ठीक हो जाएगा। मगर आप सेटलमेंट करोगे तो इसमें परमानेंट डैमेज हो जाता है CIBIL रिपोर्ट में। वहाँ पे भी आपको फर्दर बैंक के साथ बात करके पूरा पेमेंट क्लियर कीजिए ताकि वो सेटलमेंट भी रिमूव हो, क्योंकि आपका 550 स्कोर हुआ है और उसके आसपास स्कोर हुआ है, आपको बढ़ाना है तो पूरा पेमेंट करके क्लियर करना होगा। आप ये भी सोच सकते हो कि मेरा इतना सारा personal loan, auto loan, credit card में प्रॉब्लम है, इसमें बहुत ज़्यादा पैसा लग जाएगा पूरा पेमेंट करने में, सेटलमेंट हटाने में, राइट ऑफ हटाने में, ओवरड्यू क्लियर करने में। मगर स्कोर बढ़ाना है तो आपको ये सारे काम करना पड़ेगा। इतना सारा काम करने के बाद भी इसका गारंटी ये नहीं कि आपका स्कोर 550 से लेके इंस्टेंट 750 चला जाएगा, शायद ऐसा नहीं होगा। हो सकता है कि आपका स्कोर 550 से लेके 650 तक चला गया है। इसके बाद जो करना है, आपका जो एग्जिस्टिंग लोन है वो तो आपको रेगुलरली पेमेंट करना ही पड़ेगा। साथ में आप ये काम कर सकते हैं, आपके पास गोल्ड रहेगा तो आप छोटा एक गोल्ड लोन ले सकते हो और उसका EMI ठीक तरह से पेमेंट करो। गोल्ड लोन का जितना पैसा आपको मिला है आप वो डिपॉजिट करके बैंक में एक सिक्योर्ड क्रेडिट कार्ड भी ले लो। क्रेडिट कार्ड थोड़ा बहुत आप यूटिलाइज करो करके उसका भी पेमेंट ठीक तरह से करो। आप ऐसे ही EMI ठीक तरह से पेमेंट करोगे और ये जो गोल्ड लोन लिया है, क्रेडिट कार्ड लिया है, उसका पेमेंट आप ठीक तरह से करोगे, धीरे धीरे आपका स्कोर बढ़ते जाएगा और एक टाइम के बाद आपका स्कोर 750 तक भी पहुंच सकते हैं। रिपोर्ट आप कैसे करेक्ट करोगे, इसके लिए मेरा एक डिटेल वीडियो है how to correct CIBIL report, वो वीडियो आप देख सकते हो। उसका लिंक भी मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में देखे रखा हूँ, आप वीडियो चेक कर लीजिए, आपको आसान होगा रिपोर्ट करेक्शन करने में। आपको समझने में कोई दिक्कत आ रहा है तो आप कमेंट करके हमें बता सकते हैं, मैं ज़रूर आपका रिप्लाई करेंगे। आपको ये लग रहा है कि मैंने से ये काम करने में थोड़ा दिक्कत आ रहा है, उस केस में आप हमें भी कांटेक्ट कर सकते हैं, हम आपके लिए CIBIL रिपोर्ट रेक्टिफाई कर देंगे, साथ में स्कोर भी इम्प्रूवमेंट कर देंगे। वीडियो अच्छा लगे तो ज़रूर लाइक कीजिए। मैं ऐसा ही CIBIL score related, loan related, finance related topic में वीडियो बनाता हूं। मेरा चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन आपको जल्दी से जल्दी मिल जाए। वीडियो एंड तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलता है अगला वीडियो में, तब तक के लिए बी हेल्दी, बी हैप्पी।